Again very very good evening. Start करते हैं हम। हमारा चैप्टर जो था वो हाउस प्रॉपर्टी था, क्योंकि आ, कुछ क्लासेस का गैप हो गया इसके अंदर, एक दो छुट्टियां हो गई आपकी, तो पहले हम पूरा रिवाइज कर लेते हैं। और जितने नए बच्चे एनरोल हुए हैं या नए स्टूडेंट कोई भी इस क्लास को देख रहा है, तो पहले हाउस प्रॉपर्टी के उसको पुरानी क्लासेस देखनी पड़ेगी, तब जाके ये वाली क्लास समझ में आने वाली है। तो हमारा सबसे पहले चैप्टर की हम बात करें तो चैप्टर हमारा क्या था sir, income from house property. यानी मैंने बहुत सिंपल टर्म्स में आपको बताया था कि हम जो इनकम कैलकुलेट करते हैं वहां पे कितने हेड होते हैं हमारे, पांच हेड होते हैं। यानी आप सैलरी से भी पैसे कमा सकते हो, हाउस प्रॉपर्टी से यानी रेंटल इनकम वो हाउस प्रॉपर्टी में चला जाता है, घर बेचना खरीदना कैपिटल गेन में चला जाता है, और जो आप बिजनेस करते हो जैसे आपकी दुकान है वो पीजीबीबी में, और उसके बच गए वो अदर सोर्स में चला जाता है। इसके बाद हमने देखा था कि इसके अंदर हम सेक्शन 22 पढ़ेंगे और 22 चार्जेबिलिटी का है। चार्जेबिलिटी मतलब भैया क्यों लग रहा है। 27 पढ़ेंगे कि ऑनर कौन होता है, डीम्ड ऑनर कौन होता है। फिर 23 देखेंगे कि एनुअल वैल्यू कैसे निकाला जाता है। फिर 24 देखा हमने कि स्टैंडर्ड डिडक्शन क्या होता है। इसके अंदर सबसे पहले चार्जेबिलिटी देखा। चार्जेबिलिटी क्या समझाता है हमें कि आपका जो रेंट कैलकुलेट होता है वो एनुअल वैल्यू पे होता है और ऑनर के ऊपर ही टैक्स लगेगा और किसी के ऊपर टैक्स नहीं लगेगा। एनुअल वैल्यू पे होगा किसी भी प्रॉपर्टी पे, और किस पे, बिल्डिंग से होना चाहिए, लैंड से होना चाहिए, और ऑनर पे टैक्स लगेगा। इसके बाद ऑनर को डिफाइन किया 27 में कि भैया ऑनर कौन होता है। ऑनर का मतलब डीम्ड ऑनर भी हो सकता है। अगर हस्बैंड ने अपनी वाइफ को घर ऐसे ही दे दिया है, कोई कंसिडरेशन नहीं लिया, तो वही ऑनर माना जाएगा। अगर आप इम्पेरिटेबल स्टेट के ऑनर हो, मतलब किसी का केयर टेकर हो, तो आप ही ऑनर माने जाओगे। अगर आप कॉर्पोरेट सोसाइटी के हो तो आप ही ऑनर माने जाओगे, जो कि हमने 3 से 4 केसेस इसके अंदर हमने अलग-अलग देख लिए थे। <clears throat> इसके बाद हमारा आ गया था सर क्या, इसके अंदर हमने देखा सबसे पहले कि भाई एनुअल वैल्यू क्या होता है। एनुअल वैल्यू होता है हमारा कि हमें जो टैक्स जिस अमाउंट पे देना है वो एनुअल वैल्यू है। इसको निकालने के लिए हमें कुछ मेथड्स देखना पड़ता है। एक म्युनिसिपल डिपार्टमेंट हमारा रेंट डिसाइड करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, म्युनिसिपल एमसीडी वाले जो भी रेंट डिसाइड करेगा उसको हाउस टैक्स वगैरह देते हैं, उसको बोलते हैं म्युनिसिपल वैल्यू। ऐसे आस पड़ोस वाले से भी हम कई बार, क्योंकि income tax को पता है कि आप कहीं ना कहीं टैक्स की चोरी करोगे, और जब टैक्स की चोरी करोगे तो वो अपने बहुत सारे सोर्सेस लगाएंगे एक्चुअल आपके रेंट का पता करने का। तो पहला सोर्स वो लगाएगा कि एमसीडी वाले ही बताएंगे कि भैया बताए इसका रेंट कितना होना चाहिए। फिर वो कहेंगे आस पड़ोस का पता कर भाई, कहीं ऐसा सेम कमरा किराए पे उसी लोकेशन में है तो कितना रेंट है। फिर आपसे पूछेगा तेरा रेंट क्या है। फिर तीनों में से वो दिमाग लगाएंगे, फिर आपका एक रेंट बताएंगे। और एक स्टैंडर्ड रेंट था जो कि कोर्ट डिसाइड हमारा करेगा, उसको क्या बोल रहे थे हम, स्टैंडर्ड रेंट बोल रहे थे। अब इसमें कैसे निकाला जाता है, इसमें निकालने का तरीका क्या है, म्युनिसिपल वैल्यू और फेयर रेंट में से हायर, और उसके बाद हमारा क्या निकलेगा, फेयर रेंट और जो निकला है आंसर, और स्टैंडर्ड रेंट में से लोअर, और फिर एक्चुअल रेंट रिसीव और रिसीवेबल में से हायर वैल्यू को ले लेंगे जो बन जाएगा जीएवी। और खूब सारे हमने कुछ जीएवी के एग्जाम्पल देखे थे कि कैसे निकाला जाएगा। जीएवी मतलब ग्रॉस एनुअल वैल्यू। इसके बाद हमने देखा sir municipal tax. Municipal tax मैंने बताया था आपको कि म्युनिसिपल टैक्स क्यों पेड किया जाता है, क्योंकि आपको गवर्नमेंट बहुत सारी सुविधाएं देती है, उसके बदले में आप क्या पेड करते हो, म्युनिसिपल टैक्स। जैसे कि आपकी रोड को बनाना, आपके नाली वगैरह बनवाना आपके आसपास, इसके साथ साथ पार्क बनवाना आपके लिए, डिस्पेंसरी, तो ये एमसीडी का काम है, इसके बदले आपसे टैक्स वसूला जाता है। इसके अंदर रूल क्या लगता है सर, रूल यही लगता है कि म्युनिसिपल टैक्स जो है उसका पेमेंट जो है या तो ऑनर करेगा या फिर, अ, वहाँ का जो रेंटर यानी टेनेंट है वो करेगा। अगर टेनेंट उसका पेमेंट करता है तो उसको डिडक्शन करना अलाउड नहीं है, यानी माइनस नहीं कर सकते जीएवी में से। ऑनर का देखा जाएगा कि ऑनर अगर खुद रह रहा है तो माइनस नहीं कर सकता, लेकिन हाँ अगर किराए पे दे रखा है फिर भी म्युनिसिपल टैक्स ऑनर पेड कर रहा है तो माइनस किया जाएगा। लेकिन कब पेमेंट कर देना चाहिए ऑनर को, जिस साल का टैक्स भर रहे हो उस साल के 31 मार्च तक पेमेंट कर देना है। जितना भी पेमेंट करोगे सबका डिडक्शन मिल जाएगा, चाहे इस साल का करो, पिछले साल का करो, आने वाले 10 साल का भी करोगे तो उसका डिडक्शन मिल जाएगा। उससे रिलेटेड हमने एक ये क्वेश्चन देख लिया था। इसके बाद हम आगे क्लास में बढ़ गए और फिर हमने क्या देखा, म्युनिसिपल टैक्स तक ही देखा था शायद, स्टैंडर्ड डिडक्शन पे आ गए थे। फिर म्युनिसिपल टैक्स के बाद हमने क्या देखा sir, standard deduction. Standard deduction क्या था, स्टैंडर्ड डिडक्शन मतलब आपको बहुत सारे खर्चे होते हैं, आपके मकान में टूट फूट होता है, रिपेयर होता रहता है, तो गवर्नमेंट कहती है आप ना ये सब माइनस करके फिर अपनी इनकम निकाल के दिखाओ। तो हम स्टैंडर्ड डिडक्शन कितना दे देते हैं, 30% देते हैं, 30% जो भी आपका वैल्यू आया उसके ऊपर 30% माइनस करना अलाउड कर दिया जाएगा। उससे रिलेटेड हमने यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस देख लिए थे। चलिए, ये क्वेश्चन मैंने होमवर्क में दिया था आपको और शायद आपने किया कि नहीं किया क्योंकि काफी टाइम हो गया है। मैं इसका सॉल्यूशन कर देता हूं, थोड़ा रिमाइंड हो जाएगा, फिर आगे बढ़ेंगे। <clears throat> मैंने जस्ट एक होमवर्क दिया था, ठीक है चलो पहले सिचुएशन कर लेते हैं। तो आ जाते हैं 23 सेक्शन को और ज्यादा डिटेल में पढ़ते हुए। डिफरेंट सिचुएशन, डिफरेंट सिचुएशन, सेक्शन 23, 1, 2, 3, 4, 5 जितने भी केसेस हैं सिचुएशन, अलग अलग सिचुएशन को हम देखेंगे कि भैया कैसे कैसे सिचुएशन आपके सामने आ सकता है, क्वेश्चन कैसे कैसे बन सकते हैं और लोग किस किस तरीके से करते हैं। पहला केस नंबर वन हो सकता है, आपको पहले मैं बता दूँ सारे केसेस कितने केस हो सकते हैं फिर समझेंगे। जैसे केस नंबर वन बताऊँ तो आपके सामने ऐसी प्रॉब्लम आ सकती है कि आप मान लो घर में हो और इस घर को आपने पूरा का पूरा सेल्फ occupied किया हुआ है। सेल्फ occupied, सेल्फ occupied का मतलब क्या है, इस घर में आप ही रहते हो, तो फिर आपका हाउस प्रॉपर्टी की इनकम कैलकुलेट होगी भी या नहीं होगी, और होगी तो कैसे होगी, क्योंकि ऐसे सिचुएशन में एक सेक्शन और एक्टिवेट हो जाता है ट्वेंटी फोर बी, जहाँ आपकी इनकम माइनस में चली जाती है। तो हमारा ऐसा होता है ना, जैसे मेरी सैलरी से इनकम पाँच लाख है और हाउस प्रॉपर्टी से मेरा लॉस हो गया दो लाख, तो मुझे तीन लाख पे ही टैक्स देना है, तो ये बचा जा सकता है। तो एक केस हो सकता है सेल्फ occupied. दूसरा केस हो सकता है आपका लेट आउट। लेट आउट का मतलब आपका जो घर है वो क्या था, किराए पे था। दूसरा केस ये हो सकता है आपका घर किस पे था, पूरा का पूरा किराए पे था, मतलब ये पूरे साल किराए पे था, बीच में खाली ही नहीं रहा भाई साहब आपका घर, तो कैसे इस केस को हैंडल करेंगे। तीसरा केस हो सकता है हमारा partly let out and partly self occupied on the basis of time. अब क्या हो सकता है तीसरे केस में, ऐसा पॉसिबिलिटी है कि आपका एक घर है और इस घर को आपने क्या कर रखा है, किराए पे दिया, लेकिन सिर्फ चार महीने तो आपने इसको रेंट पे दे रखा है और बाकी के छह महीने ये वेकेंट रहा। मैंने बोला था ना वेकेंट का केस करेंगे, तो एक ये सिचुएशन हो सकता है कि बाकी के छह महीने क्या रहा, ये वेकेंट खाली रह गया on the basis of time. तो ऐसे भी आपका घर हो सकता है कि घर के मतलब, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आप कुछ समय खाली रहा और कुछ समय आप रह लिए उसके अंदर, तो क्या ट्रीटमेंट होगा। केस नंबर चार हो सकता है आपका, इसके बाद देखा जाए तो partly let out and and partly self occupied, मतलब कुछ हिस्सा हमने लेट आउट और कुछ हिस्सा सेल्फ occupied. जैसे फ्लोर वाइज होता है, ग्राउंड फ्लोर पे हम रह रहे हैं, इसके ऊपर वाले फ्लोर को हमने किराए पे दे रखा है, तो उसमें हम कैसे कैलकुलेशन करेंगे। और भी केस हो सकता है, केस नंबर पाँच आपका ये हो सकता है कि मान लो आपके बहुत सारे घर हैं और आपने कोई घर किराए पे ही नहीं दिया, तो सरकार इस केस में बोलती है कि भैया लोगों को रहने के लिए घर नहीं है और आपके पास इतने सारे घर है, तो सरकार बोलती है तुम्हारा घर रेंट पे नहीं दे रहे क्या? बोलते हैं जी नहीं, रेंट पे नहीं दे रहे। तो सरकार बोलती है कि अब हम मान लेंगे तुमने रेंट पे दे रखा है और तुमसे हम टैक्स वसूलेंगे। तो वो भी सिचुएशन आ सकता है जब आपके पास क्या हो, आ, एक से ज़्यादा। अभी मैं सारी केसेस को लिखवाऊंगा जब आपके पास एक से ज़्यादा घर हो, सारी केसेस को बड़े अच्छे से लिखेंगे, पूरी क्लास में आज यही चलेगा। तो यानी आप समझ सकते हो कि हमारे पास कितने सारे हम केसेस को देखेंगे और उसको फिर कैसे हैंडल करना है वो पूरा देखेंगे, मतलब क्या-क्या सिचुएशन हो सकता है, उस सिचुएशन को कैसे टेक केयर किया जाएगा वो पूरा देखेंगे। तो आइए हम पहले केस को देखेंगे, Case number one, self occupied. Self occupied जैसे एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से बहुत जल्दी समझ में आएगा आपको। मैंने बोला म्युनिसिपल वैल्यू दो लाख, फेयर रेंट तीन लाख, और मैंने बोला बस ये दो चीजें दिया, और म्युनिसिपल टैक्स मान लेते हैं पचास हजार, म्युनिसिपल टैक्स पचास हजार, और आपसे बोला हाउस प्रॉपर्टी की इनकम निकालो। तीन चीजें दी मैंने। अब घर जो है वो सेल्फ occupied है, इसका मतलब जो आपका घर है इस घर में कोई रह नहीं रहा, इस घर के अंदर आपका परिवार और आप रह रहे हो। और हाउस प्रॉपर्टी की इनकम बोलता है कि आपको अगर रेंट मिलता है तो आपको टैक्स देना होगा। यही बोलता है ना कि अगर आपको रेंट मिलेगा तो उस रेंटल इनकम, क्योंकि income tax किस पे लगेगा, आपके इनकम पे। अब जब आप घर में रह रहे हो तो कहीं से रेंट आ रहा होगा क्या? नहीं आ रहा होगा कहीं से रेंट, कहीं से रेंट नहीं आ रहा होगा। तो, तो आपकी कोई इनकम जनरेट हो रही है क्या? नहीं हो रही होगी कोई इनकम जनरेट। तो क्या आपकी जब इनकम ही नहीं है तो क्या आप टैक्स दोगे सरकार को? तो जवाब नहीं दोगे टैक्स आप। तो जब भी सेल्फ occupied होगा तो अगर मैं इसको कंपेयर कुछ भी करूं तो ये हमेशा याद रखना, यहाँ पे हमारा जीएवी जो है वो हमेशा आएगा जीरो यानी नील।
और इसमें से म्युनिसिपल टैक्स, आपको मैं ये बताने के लिए मैंने लिखा जी ये भी, आपको याद होगा कि जब हम खुद रहते हैं सेल्फ occupied तो म्युनिसिपल टैक्स माइनस करेंगे क्या, चेक करते हैं, चेक करते हैं भैया क्या लिखा था। तो क्या लिखा था, जब सेल्फ occupied होगा तो नो डिडक्शन अलाउड। मतलब अगर आपका म्युनिसिपल टैक्स क्वेश्चन में दे रखा है, जैसे मेरे वाले एग्जाम्पल में मैंने म्युनिसिपल टैक्स लिया है, तो क्या यहाँ माइनस करेंगे पचास हजार? जवाब है नहीं करेंगे। तो इस केस में आपका एनएवी, एनएवी क्या है, नेट एनुअल वैल्यू क्या आएगा आपका, जीरो आएगा। तो यानी अगर आपका सेल्फ occupied होता है तो क्वेश्चन में कितनी भी जानकारी दे दे सब इररेलेवेंट है। आपका एनएवी यानी नेट एनुअल वैल्यू हमेशा क्या लेना है आपको, निल, यानी क्या लेना है आपको, जीरो। तो पहला केस तो यही बताता है कि कोई भी ऑनर अपने मकान में खुद रहेगा तो ऐसे सिचुएशन में उस घर के ऊपर कोई टैक्स नहीं निकाला जाएगा। अगर एनएवी बोलोगे तो जीरो मान लिया जाएगा, ठीक है ना। इसके अंदर ट्वेंटी फोर बी एक और पार्ट आएगा अभी आगे चल के, तो फिर आपको पता चलेगा निकाल क्यों रहे हैं। Let out means sir, let out मतलब आपने अपना घर किराए पे दे दिया है। केस नंबर टू देखते हैं इसके बाद। Case number two, let out for full year, let out for full year. Sir जैसे एग्जाम्पल मान लो आपका म्युनिसिपल वैल्यू दो लाख है और फेयर रेंट तीन लाख है, क्योंकि let out है तो आपका एक्चुअल रेंट भी होगा ना। मैं थोड़ा शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं तो शायद आज जो बच्चे नए होंगे उनको देखने की कोशिश करेंगे, तो मैं बता दूं municipal value fair rent F R लिख रहा हूं और एक्चुअल रेंट होगा। पहले ये बताओ भैया मैंने घर को किराए पे दे रखा है तो क्या मेरा एक्चुअल रेंट होगा या नहीं होगा? सोचो, दिमाग लगाओ। घर मेरा किस पे है? घर मेरा किराए पे है, किराए पे है, तो बताओ एक्चुअल रेंट होगा या फिर नहीं होगा? होगा। किराए पे दोगे तो रेंट नहीं मिलेगा क्या? मिलेगा रेंट। तो जो एक्चुअल रेंट है मान लेते हैं वो है आपका वन पॉइंट फाइव लाख और म्युनिसिपल टैक्स है एमटी, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूं, म्युनिसिपल टैक्स है मान लो पचास हजार रुपए। आपको फाइंड करना है Income from house property IHP. Question समझ में आया? ये मैं सर्कल में आ, मतलब इसको बंद कर देता हूँ बॉक्स में। ये क्वेश्चन है। अब इसके आंसर पे चलते हैं सर। आंसर तो सबसे पहले हम कंपैरिजन करेंगे, ठीक है। तो मैं आंसर जब भी लिखूँगा ना, अब क्योंकि हम बहुत सारे क्वेश्चंस देख चुके हैं, हालाँकि अभी पहला क्वेश्चन चलो मैं बिल्कुल आ, सिंपल तरीके से कर देता हूँ, करने का फॉर्मेट भी लिख लेते हैं। चलो चलो जी, चलिए अब मेरा एमवी, एमवी कितना है? दो लाख। एफआर कितना है सर? तीन लाख। तो इन दोनों में से हायर होगा उसे एफआर नंबर वन मान लेंगे। तो हायर कितना हो गया? तीन लाख। तो तीन लाख ही क्या बन जाएगा मेरा? एक्सपेक्टेड रेंट बन जाएगा मेरा तीन लाख, क्योंकि स्टैंडर्ड रेंट से कंपेयर करने के लिए हमारे पास कुछ है नहीं। तो इनसे जो भी निकल के आता है वही क्या बन जाता है हमारा एक्सपेक्टेड रेंट। चलो जी फटाफट से बताओ इसको किससे कंपेयर करोगे? Actual rent A triple R बोल देता हूँ मैं कई बार, actual rent receive and receivable या ए आर भी बोल देते हैं। कितना था? वन पॉइंट फाइव। अब फटाफट कमेंट में जवाब दो कि कितना होगा हमारा इसके बाद जो सीधा निकलता है इन दोनों को कंपेयर करने के बाद क्या निकलता है? G A V. G A V stand for gross annual value. Comment में बताइए फटाफट से कि भैया हमारा जी ए वी क्या होने वाला है, बताइए क्या होगा जी ए वी। आ, तीन लाख, तीन, आ, एक बच्चे ने कहा वन पॉइंट फाइव लाख। तो इन दोनों में से पता है क्या देखते हैं, जो भूल गए हैं या फर्स्ट क्लास है हायर देखते हैं। तो हायर क्या होगा हमारा? तीन लाख। आपका जीएवी क्या माना जाएगा? तीन लाख। म्युनिसिपल टैक्स माइनस कर दो इसमें से, कितने हैं? पचास हजार। तो आपकी जो एनएवी माना जाएगा कितना माना जाएगा एनएवी? टू पॉइंट फाइव लाख। अब मुझे बताओ क्या ये इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी है? बताओ बताओ क्या ये इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी है? तो जवाब है नहीं, अभी इसमें से माइनस करना बाकी है। ट्वेंटी फोर ए, ट्वेंटी फोर ए किसका था? स्टैंडर्ड डिडक्शन। स्टैंडर्ड डिडक्शन कितने परसेंट मिलता है स्टैंडर्ड डिडक्शन? Thirty percent. Thirty percent यानी ढाई लाख का थर्टी परसेंट निकालो भाई, ढाई लाख का thirty percent seventy five thousand. अब जो आएगा वो आएगा I H P minus one seventy five. अब उसको इस इनकम के ऊपर टैक्स भरना पड़ेगा। कैसे टैक्स भरते हैं नहीं भरते हैं वो हम बाद में देखेंगे। क्या आपको ये समझ में आया? चलो एक और पॉइंट देखें, एग्जाम्पल नंबर टू। मैंने कहा एक्चुअल रेंट तीन लाख, मैंने कहा म्युनिसिपल टैक्स पांच हजार, म्युनिसिपल टैक्स पांच हजार, मैंने कहा रिपेयर में खर्च हुए पच्चीस हजार, रिपेयर करवाया घर को उसमें खर्चा हुआ पच्चीस हजार। चलो और कोई जानकारी नहीं है। बोलोगे सर इसमें तो बहुत सारी जानकारी मिसिंग है, तो नहीं भाई वो जानकारी नहीं है तो नहीं है। तो अब ये वाला क्वेश्चन पता है कहाँ से शुरू होगा? सीधा बताओ कहाँ से शुरू करें इसको। क्या एम वी एफ आर ये सब जो कैलकुलेशन कर रहे थे क्या करेंगे इसमें? तो जवाब है नहीं। इस क्वेश्चन को तो सर आपको सीधा स्टार्ट करना पड़ेगा। पता है कहाँ से? इस क्वेश्चन को सीधा स्टार्ट करना पड़ेगा जी ए वी से। तो यहाँ पे सीधा लिखोगे आप जी ए वी और जो एक्चुअल रेंट है वही बन जाएगा जी ए वी। यानी जब हमारे पास कंपैरिजन के लिए चीज ही नहीं है तो हम सीधा क्या ले लेंगे? जी ए वी। और रियल लाइफ में यही होता है। कौन जाएगा म्युनिसिपल डिपार्टमेंट से पूछने के लिए भाई बता मेरा, पड़ोस में बोलेगा भाई तेरा किराया कितना है। जब हम income tax रिटर्न फाइल करते हैं तो जो रेंट होता है उसी को जी ए वी मान लेते हैं सीधा। इसमें से फिर क्या माइनस करेंगे? म्युनिसिपल टैक्स। अब म्युनिसिपल टैक्स कितना है? पांच हजार रुपए। तो कितना बचा हमारा एन ए वी? टू नाइन्टी फाइव। अब यहाँ पे एक रिपेयर भी दे रखा है पच्चीस हजार रुपए, तो क्या रिपेयर माइनस होगा यहाँ पे? बताओ क्या रिपेयर माइनस होगा? बताइए। रिपेयर करवाया घर का तो रिपेयर यहाँ पे माइनस नहीं होगा, क्योंकि इसके बदले क्या दे रही है आपको सरकार? इसके बदले दे रही है डिडक्शन। और कौन से सेक्शन का? Twenty four A standard deduction. कितने? तीस परसेंट है। तो चलिए तीस परसेंट निकालते हैं। Double eight five double zero minus कर दो two zero six five double zero, ये आ गया आई एच पी। ये क्या आ गया हमारा? आई एच पी, मतलब इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। चलो एक और केस देखते हैं।
एग्जाम्पल केस नहीं, एग्जाम्पल देख रहे हैं, अभी दूसरा ही केस चल रहा है। एग्जाम्पल नंबर थ्री मान लेते हैं हम, एमवी है हमारा पाँच लाख, एफआर है हमारा दो लाख, एसआर है हमारा तीन लाख। अब एक बात बताओ, एसआर क्या होता है, किसी को पता है एसआर? एसआर क्या होता है? स्टैंडर्ड रेंट। ये स्टैंडर्ड रेंट बनता कैसे है? कोर्ट रेंट कंट्रोलिंग एक्ट के अकॉर्डिंग जो होता है उसे बोलते हैं स्टैंडर्ड रेंट। म्युनिसिपल टैक्स मान लेते हैं पचास हजार, हाफ पेड बाय ऑनर। अरे इसको तो मैं थोड़ा सा मिटा दूं, ये थोड़ा अलग स्टाइल से लिखेंगे। म्युनिसिपल टैक्स दस percent, half paid by owner, ठीक है। इसके बाद हम कर लेते हैं इंश्योरेंस ऑफ हाउस दस हजार, white wash of house पाँच हजार। कैलकुलेट करना है आपको अगेन क्या, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। तो चलिए आइए इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी निकाल लें। सर यहाँ पे तो एक दिक्कत है, क्या दिक्कत है देख लेते हैं। सबसे पहले क्या लेंगे हम, एमवी। एमवी क्या दे रखा है, पाँच लाख। इसको कंपेयर करोगे एफआर, एफआर कितना दे रखा है, दो लाख। तो इन दोनों में से जो हायर है वो पाँच लाख। फिर किससे कंपेयर करोगे, एसआर से। एसआर कितना है, तीन लाख। तो एसआर और उसमें देखा जाए तो कौन सा लेते हैं, लोअर। तो यहाँ पे एक्सपेक्टेड रेंट क्या निकल के आ गया, कौन बताएगा जल्दी जल्दी बताओ। एक्सपेक्टेड रेंट, एक्सपेक्टेड रेंट आएगा हमारा तीन लाख। अब इसमें से हमारा actual rent receive and receivable, इसमें लिखना भूल गया मैं, इधर लिख देता हूं ए ट्रिपल आर आठ लाख, ठीक है। Actual rent receive and receivable कितना है हमारा, अभी पूरे साल किराए पे है, वैकेंसी वाला करेंगे हम, अभी क्या है पूरे साल किराए पे है, ठीक है। <clears throat> चलो सर अब यहाँ पे क्या निकल के आएगा, इन दोनों में से कंपेयर चलेगा और क्या निकल के आएगा हमारा जीएवी। जीएवी कितना हो गया हमारा 8 लाख। अब माइनस क्या करेंगे, एमटी। अब बताइए म्युनिसिपल टैक्स क्या होगा, बताइए म्युनिसिपल टैक्स क्या होगा, 8 लाख रुपए। सभी बच्चों ने जवाब दे दिया। म्युनिसिपल टैक्स क्या होगा बताइए। अब म्युनिसिपल टैक्स तो सर परसेंटेज में दे दिया, तो हमेशा याद रखिएगा municipal tax always calculate on municipal value. किस पे कैलकुलेट होगा हमारा, म्युनिसिपल वैल्यू के ऊपर। तो म्युनिसिपल वैल्यू कितना है, 5 लाख का 10% कितना बनता है, 5 लाख का 10% कितना बनेगा, 50,000। लेकिन 50,000 का म्युनिसिपल टैक्स में भी बोल रहा है हाफ ही सिर्फ ऑनर पेड कर रहा है और हाफ किराएदार पेड कर रहा है, तो म्युनिसिपल टैक्स कितना माइनस करना चाहिए सर, माइनस करना चाहिए ओनली 25,000। तो आपका आ जाएगा एन ए वी, और एन ए वी आ जाएगा सेवन सेवन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब इसमें से क्या माइनस करोगे बताओ, स्टैंडर्ड डिडक्शन 75 है, एक मिनट रुक जाओ इसको थोड़ा सा, seven seventy five, seven point seven five L minus करो twenty four A standard deduction twenty four A सात लाख पिछहत्तर हजार, हाँ two three two five double zero, जब माइनस करोगे five four two five double zero. समझ में आया? किसी को डाउट? अब केस नंबर 1 क्या था, पूरे साल घर किस पे था, पूरे साल घर खाली मतलब हम रह रहे थे। और केस नंबर 2 कौन सा किया जिसमें पूरे साल घर किस पे है, किराए पे है। पूरे साल किस पे है घर, किराए के ऊपर है। समझ में आई बात आपको?